Audio Jungle. Audio Jungle.
दमोह नगर के हृदय स्थल घंटाघर से चंद कदम की दूरी पर सराफा बाजार में गुरु कृपा ज्वेलर्स में देर रात कार से आए अज्ञात चोरों के द्वारा गुरु कृपा ज्वेलर्स के शटर के ताले तोड़कर शटर को ऊपर करके और उसके बाद अंदर के दरवाजे को तोड़कर घुसकर लाखों की चोरी की वारदात को अंजाम दिए जाने का सनसनीखेज घटनाक्रम सामने आया है। इस पूरे घटनाक्रम की लाइव वीडियो भी सामने आई है। तस्वीरों के जरिए आप देख सकते हैं किस तरह से एक काली कार यहां पर आकर रुकती है। कार में से कुछ युवक नीचे उतरते हैं, जिनके द्वारा यहां पर पहले चारों तरफ रैकी की जाती है। इसके बाद में शटर को खोलने तोड़ने के लिए इनके प्रयास शुरू किए जाते हैं। तीन युवक चोरी की वारदात को शटर के पास में अंजाम देते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि सीसीटीवी कैमरे में तस्वीर को कैद होने से बेफिक्र नजर आ रहे हैं। उनकी कार भी पास में ही खड़ी नजर आ रही है। देखते ही देखते प्रयास करने के बाद में वह शटर को तोड़ने में, खोलने में सफल हो जाते हैं। सिटी कोतवाली से चंद कदम की दूरी पर, हृदय स्थल घंटाघर से चंद कदम की दूरी पर सराफा क्षेत्र में चोरी की वारदात को किस तरह अंजाम दिया जा रहा है और यहां पर गश्त वाले सिपाही से लेकर रात्रि ड्यूटी वाले पुलिसकर्मियों को कानों कान तक भनक भी नहीं लगती है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से शटर ऊपर करने के बाद में इनके द्वारा लकड़ी के दरवाजे के नीचे के हिस्से को काटने के लिए अब प्रयास किए जा रहे हैं। देखते ही देखते इनके द्वारा बिना किसी भय और डर के इस कार को वारदात को अंजाम दिया जा रहा है, जबकि सामने लगे सीसीटीवी में पूरी वारदात कैद हो रही है। तस्वीरों के जरिए आप देख सकते हैं किस तरह से उन्होंने दरवाजे को तोड़ने में सफलता हासिल कर ली है। दरवाजे का एक हिस्सा टूट गया है। सफेद ड्रेस वाला युवक दुकान में अंदर घुसने की कोशिश कर रहा है और ये देखते ही देखते सफेद जर्किन वाला आरोपी युवक दुकान में घुसने में सफल हो जाएगा। अंदाजा तस्वीरों को देखकर लगाया जा सकता है। इनके द्वारा यहां पर खड़े होकर रैकी की जा रही है और काली जैकेट वाला युवक दुकान के अंदर घुस गया है। उसके द्वारा दुकान के अंदर से अब चांदी के जेवरात इत्यादि निकालकर बाहर खड़े सफेद और लाल जैकेट वाले युवकों को दिए जा रहे हैं। तस्वीरों के जरिए सीसीटीवी में आप देख सकते हैं किस तरह से चोरी की चांदी को यह युवक बाहर निकालने में, ले जाने में सफल होते नजर आ रहे हैं। सफेद जर्किन वाला युवक पहले राउंड में चांदी चोरी करके कार में रखकर ले जा चुका है। वहीं लाल जर्किन वाला युवक अब चोरी का माल सफेद जर्किन वाले को पकड़ा रहा है। चांदी का कुछ सामान नीचे भी गिरा है और देखते ही देखते समझा जा सकता है कि इनका एक अन्य साथी भी अब काली जर्किन वाला यहां पर नजर आ रहा है।